हेलो फ्रेंड्स, इलेक्ट्रॉनिक्स के लेक्चर सीरीज में अभी हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं रजिस्टर का। और सबसे पहला पॉइंट है construction. रजिस्टर बनता कैसे? सबसे पहले हमको ये जानने की ज़रूरत है कि रजिस्टर बनाए कैसे जाएंगे, रजिस्टर का काम क्या है। इलेक्ट्रिक करंट के फ्लो में अपोजिशन पैदा करना, उसको रोकने की कोशिश करना। तो स्वाभाविक है कि वो कंडक्टर तो नहीं है, कंडक्टर तो सपोर्ट करता है। और ये इंसुलेटर भी प्योर नहीं हो सकता क्योंकि इंसुलेटर फ्लो करने ही नहीं देता है। तो हमें क्या करना होगा, सेमीकंडक्टर मटेरियल का उपयोग करना होगा। और सेमीकंडक्टर मटेरियल को हम यूज करके बनाएंगे रजिस्टर। सबसे पॉपुलर और सबसे सिंपल जो रजिस्टर इस्तेमाल किए जाते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स के फील्ड में, इलेक्ट्रॉनिक सर्किट के ऊपर, वो होते हैं carbon composition resistor. Carbon composition resistor कैसे बनाए जाएंगे जरा देखिए कि carbon composition resistor is made with a mixture of carbon, insulating fillers and a resin binder. देखिए कार्बन में, कार्बन का हम पाउडर ले लेंगे और इस पाउडर में जनरली जो इंसुलेटिंग फिलर है वो ग्रेफाइट वगैरह टाइप के मटेरियल को हम मिक्स कर लेते हैं। कार्बन का एकदम थीन पाउडर है, तो कार्बन और ग्रेफाइट के पाउडर को मिक्स करके रेसिन बाइंडर का काम करता है। बाइंडर जो है वो जैसे इनकैप्सुलेट करने में मदद करता है। इस तरह का गोला छोटा-छोटा हम बनाएंगे और इस गोले के अंदर हम कंडक्टिंग वायर लगा देते हैं, लीड कनेक्शन के लिए लगा देते हैं। और यही एक्चुअल में ये जो एरिया है यही हमारा रजिस्टर है। इस एरिया से जब करंट पास करेगा तो 100% ये कंडक्टर तो है नहीं, तो यहाँ पर जो मटेरियल है वही अपोजिशन पैदा करेगा। ये जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ेगा रेजिस्टेंस का वैल्यू बढ़ता चला जाएगा। और अगर कम करना है तो इस इंसुलेटिंग मटेरियल को और कंडक्टिंग वायर को हम और नज़दीक ले लाएंगे तो रजिस्टर का वैल्यू कम हो जाएगा। इसलिए आप देखेंगे कि सेम साइज के रजिस्टर में अलग-अलग वैल्यू पाए जाते हैं। ये कनेक्शन लीड को थोड़ा सा कम ज़्यादा करके, ये मटेरियल तो सेम ही है, मटेरियल में कोई अंतर नहीं है। ये कार्बन है, ग्रेफाइट का चूर्ण है बहुत पतला, और उसको रेसिन, रेसिन एक मटेरियल है जो उनको इनकैप्सुलेट करने में, बाइंड करने में मदद करता है। छोटा-छोटा कैप्सूल बनाते हैं। ठीक उसी तरह से बनाए जाएंगे जैसे मिट्टी का छोटा-छोटा हम लोग गोला बनाते हैं। गोला बनाकर अगर सुखा दें तो वो कड़ा हो जाता है। ठीक वही काम यहाँ हम करते हैं। हम कार्बन और इंसुलेटिंग फिलर को आपस में मिक्स करके रेसिन मिला करके उसको बाइंड कर देते हैं। और इसमें जो कनेक्शन लीड है इसी के आधार पर उसके वैल्यू को आइडेंटिफाई किया जाता है, कम या ज़्यादा वैल्यू बनाए जाते हैं।
तो इस तरह से और दोनों साइड में लीड कनेक्शन के लिए, सर्किट में कनेक्शन के लिए हमको कंडक्टिंग वायर की ज़रूरत होती है, तो ये लीड कनेक्टर हम ऐड कर देते हैं और इस तरह से हमारा रजिस्टर तैयार हो जाता है, कार्बन कंपोजिशन रजिस्टर। लेकिन क्या रजिस्टर सिर्फ कार्बन कंपोजिशन से बनते हैं? ऐसी बात नहीं है। कार्बन और अदर मेथड भी है। Other method are carbon film. Carbon film का कॉन्सेप्ट क्या है कि देखिए ये जो रजिस्टर है यहाँ पर हम उस तरह का मटेरियल कार्बन कंपोजिशन नहीं मिला करके इसके ऊपर एक हल्का कोटिंग कर देंगे। ये जो मटेरियल है ये एक प्लेट होगा, कोई भी कड़ा हम सिरामिक वगैरह का प्लेट ले सकते हैं या फिर और भी मटेरियल है जिसका इस्तेमाल करते हैं। तो किसी मटेरियल के ऊपर इसको हम फिल्म के रूप में, लेयर के रूप में, लेप के रूप में लगा करके भी रजिस्टर तैयार किया जाता है। तो कार्बन फिल्म जो है वो कार्बन का एक मटेरियल पर हम लेयर बना करके कर लें, कार्बन फिल्म है, मेटल ऑक्साइड है, मेटल फिल्म है। मेटल ऑक्साइड या मेटल फिल्म जो है वो दूसरे मेटल के ऑक्साइड से भी बनाया जा सकता है। कोई ज़रूरी नहीं है कि कार्बन से ही बने, दूसरे कोई भी कंडक्टिंग मेटल तो जनरली कंडक्टर होते हैं, तो मेटल के ऑक्साइड से भी बनाया जा सकता है, मेटल फिल्म भी बनाए जाते हैं, मेटल ग्लेज, मेटल में ग्लास वगैरह का मटेरियल को भी मिक्स करके हम अलग-अलग रजिस्टर बनाते हैं, या फिर सेलेनियम वायर लेकर के वायर को उन करके एक सेरामिक रॉड के ऊपर जब वायर को हम लपेट दें और यही फाइनल हमारा कनेक्शन में जुड़ जाए तो वायर उन रजिस्टर बन जाता है। मतलब अलग-अलग तरीका है रजिस्टर के डिज़ाइनिंग का। लेकिन एक बात ध्यान में रखना है कि ये कार्बन फिल्म या मेटल फिल्म जो रजिस्टर बनाए जाते हैं, इस फिल्म को इस लेयर पर ब-, लगाने का भी अलग-अलग तरीका है। दो तरीके होते हैं जनरली। एक लीनियर कोटिंग, जो कोटिंग हम करते हैं वो लीनियर लॉगरिथमिक होता है। लीनियर लॉगरिथमिक का मतलब क्या है, जरा इसको समझा जाए। ये देखिए है कोटिंग एरिया। अब इस एरिया में अगर हम बहुत हल्की कोटिंग करें और इधर चल के हम कोटिंग को बढ़ाते चले जाएं और यहाँ से अगर हम कनेक्शन को इस तरह से एस्टेब्लिश कर दें और कोई वेरिएबल हम कनेक्टिंग पॉइंट रखें, तो जैसे जैसे इसको हम बढ़ाते जाएंगे ये क्या होगा, ये नॉन लीनियर है, नॉन लीनियर स्ट्रक्चर हमने बनाया, यहाँ पर बहुत ज़्यादा कोटिंग हमने कर रखा है, जबकि यहाँ पर हल्की कोटिंग है। तो इस तरह के कोटिंग को हम बोलते हैं लॉगरिथमिक कोटिंग। लॉगरिथमिक कोटिंग का सीधा सा कॉन्सेप्ट है कि अगर सेम एरिया में हम लॉगरिथमिक कोटिंग कर दें तो यहाँ से अगर हम जीरो से लेकर के यहाँ पर टेन ओम की बात करें तो लॉगरिथमिक कोटिंग में क्या होगा कि यहाँ पे फाइव ओम होगा। अब आप देख सकते हैं कि बहुत कम एरिया में फाइव ओम है, जबकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा एरिया है। क्यों ऐसा है? क्योंकि कोटिंग हमारा बहुत हल्का है और ये जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे, थोड़ा सा भी बढ़ेंगे तो फाइव से सेवन हो जाएगा, यहाँ नाइन हो जाएगा, यहीं पे बगल में टेन हो जाएगा। तो इसको बोलते हैं नॉन लीनियर या लॉगरिथमिक कोटिंग। जबकि अगर लीनियर कोटिंग हो तो हम ऐसा कह सकते हैं कि लीनियर कोटिंग का मतलब है कि यहाँ से यहाँ तक अगर टेन ओम है तो यहाँ ठीक बीच में क्या होगा, फाइव होगा। जैसे स्केल मेजरमेंट का स्केल हम लोग लेते हैं तो एक बराबर डिस्टेंस पर वो बनाया जाता है। यहाँ पर 2.5 होगा, यहाँ पे 7.5 होगा, बराबर डिस्टेंस पर हम डिवाइड करेंगे इसको। तो इस तरह का अगर एक समान कोटिंग किया जाए तो वो लीनियर कोटिंग है, एक बराबर कोटिंग है। और इस कोटिंग में जैसे जैसे हम वेरिएशन आगे बढ़ते जाएंगे हमको एक समान रेजिस्टेंस के में वेरिएशन होगा। जबकि लॉगरिथमिक कोटिंग में हम हो सकता है कि 50% कन्वर्सन के बाद भी रेजिस्टेंस का वैल्यू 20% ही बढ़े और बाकी उधर आगे में हम जाएंगे तो थोड़ा सा चेंज करने पर बहुत ज़्यादा चेंज हो, क्योंकि ये लीनियर है ही नहीं तो नॉन लीनियर है, लॉगरिथमिक कोटिंग है। तो बहुत सारे ऐसे डिवाइस हैं जहां पर हमको नॉन लीनियर मतलब लॉगरिथमिक रजिस्टर वैल्यू की ज़रूरत होती है। जैसे रेडियो वगैरह में, टेलीविज़न में हम जो साउंड कंट्रोल करने के लिए वॉल्यूम कंट्रोल बनाते हैं वो लॉगरिथमिक कोटिंग के द्वारा बनाया जाता है। वो लॉगरिथमिक पोटेंशियोमीटर उनका नाम है, इसलिए कि हमारे कान के सुनने का जो सेंसिटिविटी है वो लॉगरिथमिक चेंज होता है। ऐसा नहीं है कि लीनियर आप धीरे धीरे बढ़ाएंगे और उसको हम सेंस करेंगे, कई बार धीरे धीरे यहाँ पर बढ़ेगा और हल्का भी चेंज करेंगे तो जस्ट डबल हो जाएगा, तब हमको लगेगा कि वो आवाज़ चेंज हो रहा है। मतलब हमारा लॉगरिथमिक ऑडिएबल सेंस जो है वो लॉगरिथमिक रिस्पॉन्स पर काम करता है। इसलिए जितने भी ऑडियो कंट्रोल के लिए वॉल्यूम कंट्रोल वगैरह, ट्रेबल बास कंट्रोल की बात हम करते हैं तो वहाँ पर हम लॉगरिथमिक वेरिएबल रजिस्टर का इस्तेमाल करेंगे। तो ये दो तरह के जो कार्बन फिल्म है, मेटल फिल्म है, मेटल ऑक्साइड है, मेटल ग्लेस के जो मटेरियल से बनाए जाते हैं रजिस्टर, वो दो कैटेगरी के हो सकते हैं, एक लीनियर और दूसरा लॉगरिथमिक। तो इस तरह से लीनियर और लॉगरिथमिक वैल्यू का भी रजिस्टर बनाया जाता है। इसके बाद सबसे नेक्स्ट जो पॉइंट है, जो सबसे इम्पॉर्टेंट है कि इस रजिस्टर की के वैल्यू का आइडेंटिफिकेशन कैसे होगा। देखिए रजिस्टर बहुत छोटा सा डिवाइस है। रजिस्टर की अगर बात करें तो कई बार इतना छोटा होता है वो कि हम लोग अगर मार्केट में लेने जाएं कार्बन कंपोजिशन तो मार्केट में वन बाई फोर वाट तक का रजिस्टर तो नॉर्मल रजिस्टर है, छोटा साइज, साइज छोटा ही होता है, लेकिन उसको आसानी से आप देख पाएंगे। लेकिन अगर ये वन बाई एट वाट हो, वन बाई सिक्सटीन वाट हो, तो इतना छोटा हो जाता है कि इसको सीधे आंख से पहचानने में दिक्कत होती है सरफेस माउंटेड कंपोनेंट पर जब बनाया जाता है एस एम डी डिवाइस के रूप में। लेकिन सबसे छोटा रजिस्टर है कार्बन कंपोजिशन का तो वो है क्वार्टर वाट का, one by four watt, half watt, one watt, two watt. ये सारे साइज इतने छोटे होते हैं कि इन पर वैल्यू लिखना संभव नहीं है। और लिखने के बाद देखिए इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट में समस्या क्या है कि जब आप यूज करते हैं तो उसको लेते हैं, सालों साल चलता रहता है, उस पर धूल वगैरह का भी असर पड़ता है। धूल को साफ करेंगे तो हो सकता है लिखा हुआ कंटेंट जो हो वो मिट जाए। जैसे अगर हम 4.7 लिख दें और बाद में ये मिट जाए तो 47 हो जाएगा, तो पहचानने में दिक्कत है। तो ऐसी स्थिति में सबसे बढ़िया तरीका क्या होगा, इसका वैल्यू कैसे रिप्रेजेंट करें हम? तो रिप्रेजेंट करने का चूंकि बहुत छोटा वैल्यू है तो लिखना संभव नहीं था, तो मैन्युफैक्चरर ने एक दूसरा तरीका अपनाया। हमारे पास दो अलग-अलग तरीके हैं रजिस्टर के वैल्यू दिखाने के लिए। एक है colour coding technique. Colour coding में क्या है कि हर वैल्यू के लिए zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight and nine, यही हमारे पास नंबर है। हर डेसिमल नंबर के अगेंस्ट एक निश्चित कलर को फिक्स कर लिया गया। जैसे इसके लिए हमने रखा ब्लैक कलर, इसके लिए ब्राउन कलर को रखा, ये रेड कलर से रिप्रेजेंट किया जाता है, ये ऑरेंज कलर है। फोर के लिए हमने येलो कलर का इस्तेमाल किया है, फाइव के लिए हमने ग्रीन कलर का इस्तेमाल किया है, सिक्स के लिए ब्लू की बात करते हैं, सेवन के लिए वॉयलेट, एट के लिए ग्रे और नाइन के लिए वाइट। तो ये कलर पहले फिक्स कर लिए गए कि जो नंबर हम लिखते हैं नंबर की जगह पर हम कलर का इस्तेमाल कर लेंगे। और इसमें दो और कलर होता है जिसको हम टॉलरेंस के रूप में इस्तेमाल करते हैं, उसमें होता है गोल्ड। गोल्ड की वैल्यू को हम प्लस माइनस फाइव परसेंट मानते हैं, और एक होता है सिल्वर। सिल्वर का वैल्यू जो है वो प्लस माइनस टेन परसेंट को दिखाता है। तो ये जो हमारा कॉन्सेप्ट है, इन कलर को एक नंबर value से रिप्रेजेंट किया गया। और यही कलर कोडिंग टेक्निक है। ये जो कलर कोडिंग टेक्निक है वो इन्हीं कलर को हम नंबर के जगह पर रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे यहाँ पर देख लें आप कि ये फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड कलर है और दूसरे साइड में फोर्थ कलर होता है। क्योंकि साइज बहुत छोटा है तो इतना डिस्टेंस नहीं दिखेगा आपको, वो हो सकता है नज़दीक में ही हो, लेकिन ये फोर्थ कलर होगा। फोर्थ कलर को पहचानना आसान है आपके लिए, वो अगर नज़दीक भी हो, एक साथ भी चार कलर हो तो आपको समस्या नहीं होगी, क्योंकि फोर्थ कलर में हमको जनरली गोल्ड या सिल्वर कलर मिलेंगे। तो अगर ये दोनों कलर मिल जाते हैं तो आसानी से पहचान सकते हैं कि ये फोर्थ कलर है। उसके दूसरे साइड से फर्स्ट सेकंड थर्ड कलर आप काउंट कर लेंगे। कई बार यहाँ पर फर्स्ट सेकंड थर्ड की जगह पर फोर कलर भी हो सकता है, वन टू थ्री फोर, और ये फिफ्थ कलर होगा। तो अगर फिफ्थ कलर है तो फिफ्थ कलर टॉलरेंस के रूप में इस्तेमाल होगा। ये टॉलरेंस के कलर गोल्ड या सिल्वर होंगे। तो ऐसे स्थिति में आप इन चारों कलर्स जो है वो value को रिप्रेजेंट करता है। value को समझना बहुत आसान काम है। जैसे कोई रजिस्टर अगर हम ले लेते हैं, यहाँ पर हम कलर लिख लेते हैं शॉर्ट में ही रेड, रेड और ऑरेंज। तो रेड रेड ऑरेंज का मतलब हो गया कि टू, फर्स्ट टू जो कलर है वो सीधे value लिख लेंगे, और थर्ड कलर जो होता है उसको हम मल्टीप्लायर कलर बोलते हैं, वो टेन के पावर में लिखा जाता है। इसका मतलब है कि ये रजिस्टर का value हो जाएगा थ्री जीरो जोड़ देंगे और ये इक्वल टू ट्वेंटी टू के होगा। और ये जो टॉलरेंस का कलर है ये अगर मान लेते हैं गोल्ड है, तो इसका मतलब है कि प्लस माइनस फाइव परसेंट। तो इस तरह से यहाँ पर हम बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, इस तरह से आप आसानी से पता लगा सकते हैं। अगर फोर्थ चार कलर के रजिस्टर हो, मतलब टोटल फाइव कलर हो रजिस्टर पर, तब कैसे value पता करेंगे? तो यहाँ पर value देखिए बदल जाएगा। यहाँ पर क्या होगा कि सेम अगर यहाँ पर कलर हो रेड, रेड, रेड और ऑरेंज, एक कलर और रेड ही हमने मान लिया, और यहाँ पर वही गोल्ड होगा। तो value के कैसे लिखेंगे, two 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 into ten to power three. इसका मतलब हो गया कि two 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 three zero two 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 K, मतलब टू हंड्रेड ट्वेंटी टू के को रिप्रेजेंट करता है, और प्लस माइनस यहाँ भी फाइव परसेंट होगा। तो ये तो हो गया value का आइडेंटिफिकेशन और उसके टॉलरेंस की बात की हमने। देखिए टॉलरेंस है क्या, रजिस्टर में सबसे बड़ी खूबी है कि रजिस्टर टेम्परेचर सेंसिटिव मटेरियल है। टेम्परेचर सेंसिटिव मतलब सेमीकंडक्टर मटेरियल है, टेम्परेचर सेंसिटिव है। तो जब भी हम इसको किसी डिवाइस में इस्तेमाल करेंगे, अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन में इस्तेमाल करते हैं तो मोबाइल फ़ोन कुछ देर काम करने के बाद गर्म हो जाता है। हमारे पास एटमॉस्फेयर में भी टेम्परेचर लगातार बदलते रहता है। दिसंबर के महीने में बहुत ठंडी होती है, मई जून में 45 डिग्री टेम्परेचर हो जाता है। टेम्परेचर बाहरी फिजिकल वर्ल्ड में भी बदल रहा है, तो टेम्परेचर के बदलाव का तो यहाँ भी असर पड़ेगा, इस पर भी टेम्परेचर का असर होगा। चार घंटा लगातार हम काम कर रहे हैं अपने डिवाइस से तो गर्म हो जाता है। तो यहाँ पर जो रजिस्टर लगा हुआ है सर्किट में ये भी गर्म होता है और टेम्परेचर से इसके value में बदलाव होता है। सवाल है कि कितना, तो इसी बात को बताता है हमारा टॉलरेंस। टॉलरेंस अगर प्लस माइनस फाइव परसेंट है, इसका मतलब है कि अगर हंड्रेड ओम का रजिस्टर है तो उसमें मैक्सिमम वेरिएशन 95 टू 105 हो सकता है। अगर प्लस माइनस वन परसेंट हो तो 99 से 101 होगा, अगर टू परसेंट हो तो 98 से 102 होगा। इस तरह से ये केवल वेरिएशन को बताता है। ये इसका मतलब क्या हुआ कि इस रजिस्टर की value हम चाहे जिस भी मंथ में चेक करें, जिस भी टेम्परेचर में चेक करें, ये प्लस माइनस फाइव परसेंट के बियॉन्ड value कभी नहीं बताएगा। जब भी मल्टीमीटर से हम टेस्ट करेंगे इसको तो इसका value 22 के प्लस माइनस फाइव परसेंट है, तो फाइव परसेंट उतार चढ़ाव हो सकता है। मतलब ये 21 के के आसपास आएगा, 21 से 23 भी बता रहा है, तो हम मान के चलते हैं कि ये रजिस्टर सही है। लेकिन अगर किसी कारण से ये रजिस्टर 15 के हो जाए, 30 के हो जाए, तो इसका मतलब है ये रजिस्टर खराब हो चुका है, गड़बड़ हो चुका है, उसको इमीडिएट रिप्लेस कर देते हैं, उसको चेंज कर देते हैं ताकि हमारा सर्किट में दूसरे किसी डिवाइस पर करंट वगैरह का ज़्यादा प्रभाव ना हो या डैमेज ना हो। तो रजिस्टर सही है या नहीं है, किसी महीने में ख़राब होगा ये तो कोई नहीं जानता। तो इसके को रिप्रेजेंट करने के लिए टॉलरेंस दिया जाता है। टॉलरेंस बताता है कि रजिस्टर का value कितना वेरी कर सकता है किसी भी मौसम में, किसी भी समय में और किसी भी टाइम में। पाँच साल बाद भी हम चेक करें तो ये प्लस माइनस फाइव परसेंट ज़्यादा वेरिएशन नहीं हो सकता। अगर है तो वो रजिस्टर गड़बड़ है, फॉल्टी है, उसको आप रिप्लेस कर दें, सर्किट से हटा दें। तो ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गई। रजिस्टर बाद में धीरे धीरे ये जो कलर कोडिंग का कॉन्सेप्ट है, ये तो कार्बन कंपोजिशन रजिस्टर के लिए बड़ा अच्छा है। हमारे पास जगह नहीं था, छोटे-छोटे डिवाइस थे तो इनका इस्तेमाल हमने कर लिया। लेकिन बाद में रजिस्टर सिर्फ कार्बन कंपोजिशन के ही नहीं बनाए जाते हैं, इस तरह के प्लेट पर बनाए जाते हैं। उनका फिजिकल डिज़ाइन जो है कुछ इस तरह का हो सकता है।
इस तरह के वेरिएबल रजिस्टर होंगे और इस वेरिएबल रजिस्टर पर यहाँ पर हमारा एक रोटर भी बना होगा जिसको हम आगे चल के चेंज कर सकते हैं। तो इस रोटर को अगर हम चेंज करना चाहें, बदलना चाहें, तो ऐसी स्थिति में ये इसका साइज़ तो बड़ा है। अब बड़े साइज पर हमको कलर हर जगह लगाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ कार्बन कंपोजिशन के लिए ये कलर ठीक है। नेक्स्ट जो कलर वैल्यू आइडेंटिफाई करने का तरीका वो है न्यूमेरिक। मतलब इस रजिस्टर पर इसी में कहीं पे वैल्यू हम लिखते हैं 104। अब देखिए 104 ई भी हो सकता है, आर भी हो सकता है, कैपिटल आर या कैपिटल ई डिनोट करता है रेजिस्टेंस को, उससे हमको मतलब नहीं है। लेकिन यहाँ पर देखिए कलर हमने नहीं लिखा, हमने कलर की कोडिंग नहीं की, हमने इसी पर वैल्यू लिख दिया 104। 104 क्या बताता है, यहाँ भी वही स्थिति है, ये फर्स्ट कलर, सेकेंड कलर और ये थर्ड कलर का वैल्यू रिप्रेजेंट कर रहा है। इसका मतलब है कि one zero into ten to power four इसका वैल्यू होगा, ये वैल्यू हो जाएगा hundred into ten to power three आप कर सकते हैं, मीन्स हंड्रेड के। तो इस रजिस्टर का वैल्यू हंड्रेड किलो ओम है। तो इस तरह से आप देखेंगे कि न्यूमेरिक कोडिंग से भी वैल्यू लिखा जा सकता है, कलर की कोडिंग से भी लिखा जा सकता है। अगर फिजिकल साइज बहुत छोटा है और लंबे समय तक वैल्यू में कोई छेड़छाड़ ना हो तो इसको हम इस तरह से लिखेंगे। न्यूमेरिक वैल्यू हम इस तरह से लिख सकते हैं। लेकिन यहाँ पर एक समस्या आता है कि अगर सपोज मानिए कोई वैल्यू है 4.7 ओम और इस वैल्यू को हमने इसी तरह से लिख दिया, तो साल दो साल के बाद ये डॉट हो सकता है मिट जाए, कई बार हाथ लगने से भी मिट सकता है क्योंकि रिटर्न फॉर्म में लिखा हुआ है उस पर। तो ये अगर डॉट हट जाए तो इसका वैल्यू बढ़ने में दिक्कत होगी। तो इस स्थिति से बचने के लिए एक तरीका अपनाया गया कि यहाँ पर अगर ऐसा हो, पॉइंट हो, तो पॉइंट हम नहीं लगाएंगे, हम इसके बदले लिखते हैं फोर आर सेवन, यहाँ हम लिखेंगे फोर ई सेवन। इससे क्या हो गया, ये आर अगर बीच में है तो ये होना तो लास्ट में चाहिए था, लेकिन आर बीच में लिखने का मतलब ये है कि आप समझ लें कि यहाँ पे डॉट होगा। तो अगर ये अल्फ़ाबेट बीच में आ जाए न्यूमेरिक वैल्यू में, रजिस्टर के वैल्यू में, कहीं भी न्यूमेरिक रिटर्न में, तो यहाँ पर डॉट की जगह पर ये आर या ई रखा जाता है। मतलब ये स्पष्ट रूप से आप पढ़ेंगे 4.7 ओम। तो ये भी आसान तरीका है और इससे हम लिखने के क्रम में डॉट लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। डॉट मिस भी हो सकता है, लेकिन ये तो कभी नहीं मिस होगा और मिटने का भी कोई चांस नहीं है। तो न्यूमेरिक कोडिंग से भी वैल्यू लिखा जा सकता है रजिस्टर पर, कलर कोडिंग से भी लिखा जा सकता है वैल्यू। construction कैसे हमने किया, सबसे ज़्यादा पॉपुलर है कार्बन कंपोजिशन रजिस्टर जो वन बाई एट से लेकर के टू वाट तक आता है। टू वाट से बड़ा होगा तो वो वायर वुंड रजिस्टर हम बनाएंगे। और तमाम तरह के वेरिएबल रजिस्टर वगैरह जो बनाए जाते हैं वो कार्बन फिल्म है, मेटल फिल्म है, मेटल ऑक्साइड है, मेटल ग्लेज है, इस तरह से बनाए जाते हैं। और ये भी लीनियर और लॉगरिथमिक टाइप के बनाए जाएंगे। तो इतना बात को आपको ध्यान में रखना होगा। कई बार रजिस्टर आपको नेटवर्क के रूप में भी मिलेंगे। देखिए नेटवर्क रूप के रूप में क्या होता है कि एक छोटे से प्लेट में अलग-अलग रजिस्टर एक ही छोटे से प्लेट में लगा दिए जाते हैं और इन सब के साथ हम जोड़ करके इस नेटवर्क को बना देते हैं। जब भी हमको पांच अलग-अलग रजिस्टर को लगाना है तो पांच रजिस्टर नहीं खरीद करके इस नेटवर्क को ही हम खरीद कर कनेक्ट कर सकते हैं। और इस पर अगर value मान लेते हैं सारे रजिस्टर वन के के हैं तो वन के के पांच अलग-अलग रजिस्टर नहीं खरीद करके हम इस नेटवर्क का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में ऐसा नेटवर्क भी मिलता है देखने को और लगाया जाता है। तो ये रजिस्टर के construction की बात हमने की, अलग-अलग मटेरियल से कैसे बनाए जाएंगे, उनके value को कैसे आइडेंटिफाई किया जाएगा, ताकि जब आप मार्केट में जाएं तो आप आसानी से किसी रजिस्टर के value को पहचान सकें। पहचानने के लिए आपको कलर कोडिंग, न्यूमेरिक कोडिंग, ये दोनों ही तरीका पता होना चाहिए ताकि आप आसानी से उसको समझ सकते हैं। तो इस वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते हुए यहीं पे समाप्त करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे कि रजिस्टर को सीरीज या पैरेलल में कैसे कनेक्ट करते हैं, और सबसे इम्पॉर्टेंट है कि क्या रजिस्टर सेंसर का काम कर सकता है, फिजिकल वर्ल्ड से किसी पैरामीटर को सेंस करके अपने value को चेंज कर सकता है। तो इसको हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। हम देखेंगे कि रजिस्टर सेंसर का भी काम कर सकता है, सेंसर का जो एलिमेंट है उसके आधार पर इसके रजिस्टर value बदले जा सकते हैं, वेरिएबल टाइप के रजिस्टर बनाए जाएंगे जो मैनुअल चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, वो टेम्परेचर या लाइट को सेंस करते हैं और उसके आधार पर वो काम करते हैं। तो उस पर डिटेल डिस्कशन अगले लेक्चर में करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।